Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। दोस्तों, Kotak Mahindra Bank पे मैं ऑलरेडी वीडियो एनालिसिस किया हूं, स्टॉक पे स्टॉक पे एनालिसिस किया हूं एंड अपने प्रीवियस वीडियो में मैं अपडेट भी किया हूं कि स्टॉक के अंदर अगर सेलिंग आने वाला है तो अंडर सेलिंग का लेवल क्या रहेगा, उसके कैंडल्स क्या रहेंगे। ट्वेंटी सिक्स दिसंबर को वीडियो अपलोड किया था, ट्वेंटी थर्ड जनवरी को भी वीडियो मैं अपलोड किया था। जब मैं ट्वेंटी सिक्स दिसंबर को वीडियो यहाँ पे अपलोड किया था कि स्टॉक में सेलिंग आएगा, स्टॉक में सेलिंग आया। उसके बाद मैं जब इस कैंडल के बारे में अपडेट देते हुए ये बताया कि 200 ईएमए को लग के रिजेक्ट करेगा, अगर 200 ईएमए के ऊपर ग्रीन कैंडल क्लोजिंग दे रहा है तो ही ऊपर जाएगा, वरना Kotak Mahindra Bank नीचे जाएगा। और ऊपर की तरफ कहीं पर भी ग्रीन कैंडल क्लोजिंग नहीं है, सो स्टॉक के अंदर फॉल आना था, स्टॉक फॉल कर गया। अभी Kotak Mahindra Bank के अंदर स्टॉक में इम्प्रॉपर सेलिंग यहाँ पे चल रहा है, ठीक है, प्रॉपर बाइंग जोन में, एंड स्टॉक ओवर सोल्ड नहीं हुआ है, पर मल्टीपल टाइम डिप्रिशिएट होना चाहता है। स्टॉक को ऊपर के प्राइसेस आपको इतनी जल्दी देना नहीं है। अभी स्टॉक माइनस वन सिक्सटी फाइव गया है, माइनस मिनिमम टू हंड्रेड जाना चाहिए तो ही प्रॉपर बाइंग होगा, वरना इम्प्रॉपर बाइंग होगा। अभी ये नीचे जाना है तो इसको क्या चाहिए, इसको ब्रेकआउट्स के सपोर्ट लेवल चाहिए। तो एक ब्रेकआउट का लेवल सपोर्ट यहाँ पे जो पिछली बार मैं ड्रॉ किया हूँ वही बन रहा है, उसके बाद एक लेवल यहाँ पे स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रेकआउट है, कौन सा वाला, जिसका ट्रेडेड वैल्यू है, यानी स्टॉक यहाँ से नीचे आके ऐसे नीचे आके इस स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रेकआउट से रिजेक्ट करेगा। स्ट्रॉन्गेस्ट है, ऑलरेडी यहाँ पे रिजेक्ट हुआ है, पर अगर फॉल करेगा तो ऐसे रिजेक्ट होगा। अगर ऐसे नहीं, यहाँ कहीं पर भी एक ग्रीन कैंडल फॉर्म कर रहा है, क्योंकि ऑलरेडी रिजेक्ट होके आया है ना, तो ग्रीन कैंडल फॉर्म करते हुए 200 ईएमए तब तक नीचे आ जाएगा। 200 ईएमए 1800 लेवल या 1790 का लेवल के इन बिटवीन 200 ईएमए को क्रॉस करते हुए ग्रीन कैंडल बनाएगा, ऊपर कहीं पर भी स्टॉक के अंदर बाइंग बनेगा। पर अभी के लिए वो बाइंग नहीं बनेगा, जिसे मैं समझा रहा हूँ। स्टॉक के अंदर क्या चाहिए, 1751 से लेके 1702 का हम लोगों को फ्रेश बाइंग चाहिए। अगर यहाँ पे लेवल बन रहा है तो ही खरीदना है, अगर यहाँ पे लेवल नहीं बन रहा है तो खरीदना नहीं है। और 1800 से लेके 1719 के इन बिटवीन पे एक ब्रेकआउट बनने वाला है, जिस ब्रेकआउट पे आपको फोकस करना है दोस्तों। अगर ऐसे कुछ होगा तो मैं अपने फ्री Telegram Group चैनल में ट्रेड दे दूंगा, जैसे आज मैं पॉलीकैब का ट्रेड प्रोवाइड किया था अपने चैनल में, जैसा ही मुझे पोजीशन मिला वैसे ही मैं आपको Kotak Mahindra Bank पे भी पोजीशन दे दूंगा दोस्तों। तो यही था मेरा अपडेट Kotak Mahindra Bank पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.